नमस्कार दोस्तों देवी अहिल्या विस्विद्याले इंदौर देवी अहिल्या उनिवर्सिटी इंदौर ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है इसमें कहा गया है कि देवी अहिल्या विस्विद्याले इंदौर से सम्मंध प्राप्त महा विद्यालेों की बीपीड इसकी परिच्छा निगड़ोई से प्रारूम होना प्रस्तावित है बीपी अड़ एवं एमपी अड़ प्रत्म समस्टर के नियमित एटीक एटी भूत्पूर परिच्छार्तियों द्वारा परिच्छा आवेधन पत्र ओनलाइन भरे जाना है परिच्छार्तियों के परिच्छा आवेधन पत्र महाविध अलम प्रस्तथ करने एवं भी स्विध अलम हावेधन प्रस्त॥ करने की दिथिया निमना नुसार है इसमें जितने भी स्टुडेंट हैं बीपीर और एमपीर के फर्स्ट सनस्टर थे सभी college जो affiliated है देवी एहलिया विसे विद्याले इन दौर से देवी इन दौर से उन सभी के लिए है तो आप form भर सकते हैं form भरने की जो last date होगी वो होगी 18 फर्वरी 2022 बिना बिलंबसुल के 18 फर्वरी 2022 सक आप form भर सकते हैं इसके बाद 100 रुपए लेट फिस के साथ आप 22 फर्वरी 2022 तक form जमा कर सकते हैं और 750 रुपए विशेश बिलंबसुलक और विशेश अनुमति से कुलपदी महादे की form भर सकते हैं 25 फर्वरी 2022 तक और 1000 रुपए के साथ भी है परिक्षा प्रारम होने से 5 जन पूर्व तक कुलपदी महादे की विशेश अनुमति से तो आप process करें कि समय रहते ही form भरें तो date आपको clear होगी 18 फर्वरी 2022 इसमें जो आपको form भरेंगे वो आपको online भरना है अब इसमें आते हैं कि exam fees क्या लगेगी तो BPA batch 2021 और 23 के लिए है नामांकन सुल्क रहित बिना नामांकन सुल्क के 2750 रुपए लगेगा नामांकन सहित exam form होगा 2850 रुपए 2850 रुपए और MP8 batch 2021 तेज के लिए without enrollment fees होगी 2575 रुपए और included enrollment fees यानी नामांकन सुल्क सहित नामांकन सुल्क और परिच्छा form सुल्क दोनों मिला के होगा 2675 रुपए अब अगर आपके VPR या MPR में 80-80 होती है तो बारास रुपए पर subject recording जो है चार्ज लगेगा ठीक है तो आप देख सकते हैं आपको कोसिस करें समय रहते हैं फॉर्म भरें और इसमें form भरने के बाद जितने भी आपके पुरानी mark seat है और उनकी photo copy जो है आप लगाएं जो आपने form भरा है और hard copy जो है आपको आपके college में submit करनी होगी तो वहाँ से आपको form अप्रूब होगा ध्यान लखें form भरें form भरने के बाद आप print out ले और पाकी document लगा के hard copy जो है आपके college में आप submit करें तो आपको form जो होगा बाकी आप समय लेते form भर सकते हैं बस इतना ही है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद